हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले बहुत सारे स्टॉक्स को, तो चलिए इस वीडियो को फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे शुरुआत होने वाली है दोस्तों, अगर आप लोग देखोगे तो PVR से रिलेटेड। सो दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहूँगा कि PVR आप सभी लोगों को पता है एफएनओ में बीच में बैन था एंड उसके बाद अभी हम लोग कह सकते हैं कि अच्छी न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल रही है कि एफएनओ से अभी PVR यहाँ पे जो बैन था वहाँ से उसको एग्जिट मिल चुकी है। सो एक अच्छी बात है PVR के लिए, यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं एक छोटा मोटा सा पॉजिटिव न्यूज़ है, इससे कोई स्टॉक के प्राइस के ऊपर ज़्यादा मूवमेंट हम लोग को देखने को नहीं मिलेगा। अभी भी दिक्कतें यहाँ पे बनी हुई है PVR हो या फिर अगर मैं बात करूँ INOX की, तो यही कहना चाहूँगा कि मैं तो ऑलरेडी इन कंपनी से एग्जिट हो चुका हूँ। रीज़न देखा जाए तो ये मेरी फेवरेट कंपनी थी, बट कोरोना की वजह से यहाँ पे ये एंटरटेनमेंट कैटेगरीज में आ जाती है। एंड अभी भी इंडिया की अगर हम लोग बात करें तो इस बिज़नेस का रिज्यूम होना ऑलमोस्ट इसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है। सो, इस कंपनी से रिलेटेड जो भी न्यूज़ थी वो यहाँ पे फटाफट मैंने कवर कर लिए। अभी हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर एंड वो है HDFC Bank. Yes दोस्तों, HDFC Bank से रिलेटेड अगर कोई न्यूज़ है तो आप सभी लोगों को तो ये न्यूज़ ज़रूर आ चुकी होगी। आदित्य पुरी, ये दोस्तों आदित्य पुरी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उन्होंने HDFC Bank के शेयर्स यहाँ पे बिफोर द रिटायरमेंट ही यहाँ पे बेच दिए हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें आदित्य पुरी के बाद यहाँ पे दीपक पारेख हम लोगों को HDFC Bank में यहाँ पे काम करते हुए देखने को मिलने वाले, जो कि एक बहुत ही ज़बरदस्त बड़ी पर्सनैलिटी है। सो HDFC Bank अगर हम लोग देखा जाए तो बहुत ही एक रेप्यूटेड स्टॉक है, बहुत ही अच्छा स्टॉक है, तो ज़रूर हम लोग इसके बारे में फ्यूचर में और भी ज़बरदस्त ग्रोथ यहाँ पे देख सकते हैं। कंपनी के क्वार्टर टू के नंबर्स में आप लोग देख सकते हैं जान ज़बरदस्त यहाँ पे आ चुकी है। आप देख सकते हैं बीच में कंपनी 700 के करीब हम लोग को देखने को मिल रही थी एंड आज लगभग 1200 के ऊपर ये स्टॉक देखने को मिल रहा है। सो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला स्टॉक है दोस्तों। उसके बाद मैं आप लोगों को कुछ यहाँ पे अपडेट करना चाहूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप कुल मिला के पांच वीडियो यहाँ पे मैंने अपडेट मतलब अपलोड किए। ये सारे वीडियो के लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। नोटिफिकेशन के इशू के कारण मुझे आप लोगों को ये सारी बातें यहाँ पे बताना पड़ रही है दोस्तों। उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करने वाले IRCTC से रिलेटेड। वापस लोग यही पूछ रहे हैं सर क्या OFS यहाँ पे आने वाला है। सो दोस्तों अभी तक तो यही न्यूज़ थी कि OFS जल्द से जल्द वो लाने वाले हैं एंड इसी के चलते बहुत सारे लोग यहाँ पे इस कंपनी में निवेश करने से कतरा रहे हैं, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है OFS यूजुअली डिस्काउंट के ऊपर आता है एंड सरकार को यहाँ पे पूंजी चाहिए, तो OFS यहाँ पे जल्द से जल्द सरकार यहाँ पे लाने की कोशिश कर सकती है। सो IRCTC से रिलेटेड जब भी OFS आएगा, ऑफिशियली न्यूज़ आएगी तो मैं आप लोगों को अपडेट यहाँ पे कर दूंगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करने वाले IDFC First Bank से रिलेटेड। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं सर ये कैसी बैंक है, तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, देखिए बैंक तीस रुपये के आसपास मिल रही है, इसलिए बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड है। अगर इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न अगर देखा जाए तो हम लोग को कंसिस्टेंटली डाउन ट्रेंड में यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अभी भी आप देख सकते हैं नीचे जाने वाली है। सो जब तक ये कंपनी अच्छे नंबर्स पेश नहीं करती तब तक तो मैं इस कंपनी से आप लोगों को दूर रहने की पहले से सलाह दे रहा था। सलाह मतलब मैं एटलीस्ट दूर रह रहा हूँ, इसलिए मैंने आप लोगों को ये सारी बातें बताई थी। तो अगर आप चाहो तो इस कंपनी के बारे में यहाँ पे और डिटेल हासिल कर सकते हो। एटलीस्ट मैं तो इस कंपनी से अभी भी दूर हूँ। अगर आप लोगों को कोई छोटा बैंक यहाँ पे चाहिए तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, federal bank. इस कंपनी के क्वार्टर टू के नंबर्स भी बहुत ही शानदार है, प्रॉफिट में जरूर गिरावट है, बट एनपीएस में हम लोग को सुधार देखने को मिली, जिसके चलते ये पचास रुपये का स्टॉक अभी लगभग फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सेवन तक आ चुका है। क्वार्टर वन के भी नंबर्स अच्छे थे, बट बीच में वापस हम लोग को मुनाफा वसूली देखने को मिली थी। उसके बाद हम लोग बात करेंगे Bajaj Finance. आप सब लोगों को पता है Bajaj Finance के नंबर्स देखे जाए so quarter on quarter basis हम लोगों को एंड उसी के साथ साथ ईयर ऑन ईयर बेसिस में भी मतलब इतना ही खास नहीं है, बट मैंने आप लोगों को ये भी बताया कि इंपेयरमेंट का एडजस्टमेंट वहाँ पे किया गया है। हालांकि देखा जाए तो Bajaj Finance की मैं बात करूँ तो क्वार्टर थ्री इनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है एंड मैनेजमेंट ने भी यही कहा है कि फेस्टिवल के सीजन में क्वार्टर थ्री में इनके अच्छे नंबर्स यहाँ पे फिलहाल आ सकते हैं। सो इसी के चलते शायद से Bajaj Finance हम लोगों को स्टेबल होते हुए देखने को शायद से मिल सकता है। कंपनी बहुत ही अच्छी है, लॉस में आप लोगों ने यूजुअली नहीं निकालना चाहिए। उसके बाद हम लोग बात करेंगे reliance इंडस्ट्री की। आप सभी लोगों को पता है reliance इंडस्ट्री ने फाइव जी से रिलेटेड यहाँ पे कामकाज शुरू कर दिया है एंड इसके चलते ही मैंने एक डिटेल वीडियो बना दिया है। कुछ लोगों के लिए सिर्फ एक न्यूज़ है, ठीक है फाइव जी ला रहे हैं, बट कुछ लोग अगर उसको प्रॉपरली समझने जाएंगे तो उनको अंदाज़ा आ जाएगा कि फ्यूचर में reliance क्या यहाँ पे प्लान करने की कोशिश कर रहा है। सो डेफिनेटली आगे चल के ये स्टॉक हम लोग को बहुत ही तेज़ी से बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। मतलब फाइव जी भी है, जियो भी है, रिटेल भी है, बड़े-बड़े इन्वेस्टर भी है। सो डेफिनेटली एक कंप्लीट एक मोनोपोली क्रिएट करने की कोशिश reliance इंडस्ट्री जरूर यहाँ पे कर रही है। उसके बाद YES BANK से रिलेटेड बहुत सारे लोगों का एक ही सवाल है, सर YES BANK मूव क्यों नहीं रहे? दोस्तों वापस कहना चाहूँगा, YES BANK एक डूबता हुआ जहाज था एंड उसको आरबीआई ने यहाँ पे पूंजी डाल के बचाया है। सो आने वाले तीन साल तक आप लोगों ने कुछ ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी चाहिए। लॉक इन पीरियड के वजह से हम लोग कह सकते हैं ये बैंक स्टेबल रहेगा, मतलब इसको सिर्फ जिंदा रखा गया है। अगर हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा बात करें पंद्रह बीस रुपये तक फिलहाल ये आप लोगों ने इतना ही एक्सपेक्ट करना चाहिए, उससे ऊपर ये बैंक जाने की कोशिश अभी तक तो फिलहाल यहाँ पे नहीं करेगा। सो YES BANK एक हम लोग कह सकते हैं कि पेनी स्टॉक से तो बेहतर हम लोगों को जरूर देखने को मिल रहा है, क्योंकि एटलीस्ट वहां पे आपका पैसा डूबेगा नहीं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करेंगे FUTURE RETAIL से रिलेटेड। सो दोस्तों एक बहुत बड़ी सीख है, आप देख सकते हैं FUTURE RETAIL, रिटेल निवेशकों को एक ही चीज़ रहती है कि कोई भी न्यूज़ आ जाती है एंड सिर्फ सस्ता देखने को मिल जाता है, उसमें वो एंटर कर जाते हैं। एंड मैंने आप लोगों को ये पहले ही वार्न किया था कि ऐसा ही होने वाला है एंड बहुत सारे रिटेल निवेशक यहाँ पे अटक चुके हैं। मैंने ये भी कहा था कि FUTURE RETAIL एक यहाँ पे जिस कंपनी का कोई फ्यूचर नहीं है ऐसे कंपनी में रिटेल इन्वेस्टर अटकेंगे, ऐसा ये FUTURE RETAIL है। एंड अभी आप लोग देख सकते हैं बहुत ही नीचे ये कंपनी आ चुकी है, जहाँ पे ये कंपनी बेची जा रही है, मतलब हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे एग्जिट हो रहे हैं, तो ऐसे कंपनी में ही हमेशा रिटेल इन्वेस्टर फंसते रहते हैं। सो ऐसे कंपनी मैंने पहले भी मना किया था आप लोगों को एंड आज भी मैं यही आप लोगों को बताने वाला हूँ। उसके बाद वापस दोस्तों यही कहना चाहूँगा, RCOM ये कोई एक पेनी स्टॉक है, आप लोगों ने यहाँ पे ज़्यादा फोकस नहीं रखना चाहिए, सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से रिलेटेड आप एक दो स्टॉक मतलब सिर्फ सीखने के लिए। कुछ लोग यहाँ पे आज भी मैं कमेंट सेक्शन में देख रहा हूँ, यहाँ पे दस हज़ार से ज़्यादा पूंजी के लिए मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ रहे हैं कि RCOM कैसा रहेगा। सो दोस्तों यही कहना चाहूँगा कि RCOM मतलब बर्बाद हो जाओगी, मतलब डेढ़ रुपये का ये शेयर है, एक ज़माने में पाँच सौ सात सौ रुपये पे चलने वाला स्टॉक अभी एक रुपये पे चल रहा है। आप मुझे बताओ कि अगर मैं आपको आईफोन दे दूँ, आप लोग आप लोग लोगे तो आप बोलोगे ज़रूर लगे। आ, उसका प्राइस है दस रुपया। तो आप बोलोगे दस रुपया मतलब कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ है, कुछ तो चोरी का रहेगा, मतलब कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ है, दस रुपये में कौन बेचता है। सो यही दोस्तों आप लोगों ने शेयर खरीदते वक्त भी सोचना तो चाहिए, सात सौ का स्टॉक डेढ़ रुपये में कौन खरीदता है। सो ये गड़बड़ी आप लोगों को देखने को मिलेगी। अननेसेसरी क्वांटिटी के ऊपर फोकस मत करना, क्वालिटी के ऊपर ज़रूर आप लोगों ने फोकस रखना चाहिए। कंपनियां यहाँ पे म्यूचुअल फंड्स, डीआईएस थोड़ी पागल है, वरना ये ऐसे छोटी कंपनीज में निवेश कर लेते हैं। उसके बाद अगर हम लोग बात करें ITC की, यस दोस्तों ITC अभी भी आप देख सकते हो बहुत ही स्लो चलने वाला स्टॉक है। मुझे आज भी लगता है कि ये कंपनी खराब नहीं है, बट यहाँ पे जो लोग इन्वेस्टर अटके पड़े हुए, मुझे आज भी लगता है कि उन लोगों ने लॉस में निकालना नहीं चाहिए। इसलिए मैं बोलता कि स्टॉक मार्केट ये लॉन्ग टर्म वालों के लिए खेले। कभी-कभी ऐसे शेयर्स बन जाते हैं दोस्तों कि वाकई में फंडामेंटल्स अच्छे हैं, बट कुछ ऐसी चीज़ें जैसे कि मैंने आप लोगों को डिटेल में वीडियो बताया कि ITC क्यों नहीं भाग रहा है, उसमें गवर्नमेंट का भी हाथ है उसका, क्योंकि आप देखो कि गवर्नमेंट अपनी हिस्सेदारी बेचने में लगी हुई है एंड सूती का भी इसमें इन्वेस्टमेंट है जो कि लगभग सात परसेंट के आसपास है। अगर गवर्नमेंट ये हिस्सा बेच देगी तो ITC का ओवर सप्लाई मार्केट में हो जाएगा, तो ये शेयर हम लोग को और नीचे जाते हुए देखने को मिल सकता है। बट लॉस में निकलना नहीं चाहिए, ये मैं पहले भी बोल चुका हूँ, अभी भी आप लोगों को यही बताने की कोशिश जरूर करूंगा। उसके बाद दोस्तों एल एन टी इन्फोटेक, मैंने आप लोगों को कहा था ये कंपनी बहुत ही शानदार है। In fact Wipro, T C S, H C L Tech, Infosys, इन सभी का बाप, मतलब इन्होंने नंबर्स अच्छे दिखाए, उसका रिजल्ट आप देख सकते हैं डेढ़ सौ पॉइंट की जंप है, लगभग सवा चार, साढ़े चार परसेंट से ज़्यादा की जंप है, प्लस पंद्रह रुपये का डिविडेंड दिया है। स्टिल इस कंपनी के रिलेटेड अगर हम लोगों को डेंट लगाना है, मतलब बोलते हैं ना कोई प्रॉब्लम है तो एक प्रॉब्लम ज़रूर है कि नेक्स्ट ऑर्डर बुक, मतलब इस कंपनी को ऑर्डर्स तो ज़रूर मिले बट इतने स्पीडीली नहीं मिल रहे जितने बाकी इनके कॉम्पिटिटर्स को मिलते हैं। सो ऑर्डर अगर कम मिलेंगे तो फ्यूचर में इनके प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर ज़रूर इंपैक्ट आ सकता है। इस वक्त के जो नंबर थे वो मैंने आपके सामने ऑलरेडी पेश किए, जो कि एक बहुत ही शानदार थे। डिविडेंड के साथ साथ उन्होंने अच्छे नंबर्स भी यहाँ पे पेश कर दिए हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग आने वाले नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर, जहाँ पे बहुत सारे लोग रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे अटके हुए, जिसका नाम है हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड। दोस्तों एच एल की मैं बात करूँ, देखिए कंपनी बिल्कुल खराब नहीं है, बट सरकारी कंपनी में दोस्तों यही सबसे बड़ा एक ड्रॉबैक होता है जो कि हम लोगों को देखने को मिलता है कि वो बहुत ही स्लो चलते हैं। एंड बीच में आप सभी लोगों को पता है ये कंपनी में भी बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी हम लोगों को देखने को मिली थी एंड उसके बाद OFS लाया गया था। सो पता नहीं एग्जैक्टली अभी OFS का यही स्टाइल बन चुका है, आप देख सकते हो बहुत ही बड़ी तेज़ी एंड यहाँ पे हम लोग को OFS देखने को मिल रहा है एंड उसके चलते ये स्टॉक नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है। कंपनी खराब नहीं है, कंपनी बर्बाद नहीं होगी, बट कंपनी बहुत ज़्यादा यहाँ पे टाइम ले सकती है कमबैक करने से रिलेटेड। सो डिफेंस से रिलेटेड आप सब लोगों को पता है एक नेगेटिव लिस्ट लगभग बारह सौ आइटम की नेगेटिव लिस्ट आने वाली है। तब तक तो आप लोगों ने HAL को यहाँ पे होल्ड करना चाहिए। शायद से उस नेगेटिव लिस्ट में मतलब इंपोर्ट से रिलेटेड अगर कोई पॉजिटिव न्यूज़ रहेगी तो ज़रूर इस कंपनी में जान भर सकती है। ये वापस याद रखना दोस्तों, ये कंपनी खराब नहीं है, ये कंपनी में हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। अभी ITC भी हम लोगों ने देख लिया, ITC भी 400 वाला स्टॉक है आज 167 पे। इसका अर्थ ये नहीं होता है कि 400 का स्टॉक 167 है मतलब वो खराब हो गया।
तो यही कहना चाहूँगा कि एच एल अगर आपके पास है तो नेगेटिव लिस्ट आने तक आप लोगों ने अगर यहाँ पे होल्ड रखोगे तो शायद से आप लोगों के, के, के लिए कोई गुड न्यूज़ यहाँ पे ज़रूर आ सकती है। सो दोस्तों उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करने वाले नेक्स्ट न्यूज़ से रिलेटेड एंड वो है STIMULUS PACKAGE से रिलेटेड। यस दोस्तों, STIMULUS PACKAGE से रिलेटेड ऑफिशियली अनाउंसमेंट आ चुका है, आप देख सकते हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री ऑफिशियल, एंड उन्होंने बोल दिया government working on next stimulus package and ये जल्द से जल्द ये STIMULUS PACKAGE आने वाला है। अगर आप हर एक वेबसाइट के ऊपर देखेंगे तो आप लोगों को यही चीज़ देखने को मिलेगी। इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी उन्होंने बोल दिया we are working on the next stimulus package, जो कि आप लोगों को जल्द ही देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। 29 मिनट्स अगो आप देख सकते हैं डिमांड यहाँ पे बढ़ रहा है नेक्स्ट STIMULUS PACKAGE से रिलेटेड। सो यहाँ पे इसी के चलते हम लोग कह सकते हैं कि कल के बाजार में सिर्फ रिएक्शन देखना है, इसका अर्थ ये नहीं होता कि बहुत बड़ा बूम आ गए, थोड़ा बहुत जंप एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप लोग, बट बहुत ही बड़ी बूम तब आएगी जब ये STIMULUS PACKAGE वाकई सामने आएगा एंड वो एज पर द एक्सपेक्टेशन यहाँ पे रहेगा। तो सो दोस्तों उसके बाद हम लोग यहाँ पे आने वाले एक स्टॉक जिसके चलते रिटेल इन्वेस्टर वापस, जैसे मैंने बताया ना FUTURE RETAIL में कैसे अटक गए, वैसे ही अभी JET AIRWAYS में यहाँ पे आना शुरू हो जाएँगे। देखिए न्यूज़ तो बहुत ही बढ़िया है कि JET AIRWAYS को पहले कोई खरीदने के लिए था ही नहीं, अभी एक यहाँ पे पार्टीज आ चुके हैं JET AIRWAYS को खरीदने के लिए, इसी के चलते ये तेजी देखने को मिल रही है। सीओसी ने भी, मतलब committee of creditors, committee of creditors में कौन रहते हैं, वापस यहाँ पे ड्रॉ करके बताना चाहूँगा, सीओसी में सारे क्रेडिटर्स रहते हैं, मतलब बैंक्स आप लोग यूजुअली बोल सकते हैं, क्योंकि फाइनेंशियल क्रेडिटर्स की ही कमेटी रहती है, ऑपरेशनल क्रेडिटर्स को इसमें पार्टिसिपेट करने को अलाउ नहीं है। अलग अलग क्लॉज रहते हैं, वो वहाँ से वो बात अलग है, बट अगर हम लोग सीओसी की बात करें तो यहाँ पे उन्होंने इनको अप्रूवल दे दिया है। अगर आप लोग नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप लोगों को यही न्यूज़ पढ़ने को मिलेगी, आप देख सकते हैं दो दिन पहले वाली Jet Airways hit upper circuit after the COC approval resolution plan. But जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि कहानी अभी तक यहाँ पे पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं है। अगर आप लोग देखोगे तो और भी कुछ चीज़ें यहाँ पे सामने आने बाकी है। एनसीएलटी का भी अप्रूवल आना चाहिए, उसी के साथ साथ प्रमोटर ने यहाँ पे अपफ्रंट क्या करना चाहिए, पेमेंट डालना चाहिए। सो इसके चलते ही बाद में हम लोग कह सकते हैं JET AIRWAYS एक्चुअल में स्टेबल कंपनी बन सकती है। बट दोस्तों ये भी कहना चाहूँगा, अभी आप लोग बोलोगे कि यहाँ पे बाइंग करने की कोशिश करते हैं, सो दोनों तरफ से आपकी ही विकेट जाने वाली है। सबसे पहले आप रोज़ उठ के सुबह बाय का ऑर्डर लगा दोगे, आप लोगों को कुछ मिलेगा नहीं। तो ये स्टॉक कल फॉर एग्जाम्पल 460 पे भी अगर चला गया, अपर सर्किट अपर सर्किट फिर भी आपको मिलेगा नहीं। एंड किस दिन मिलेगा, जब इस स्टॉक से पूरे ऑपरेटर निकल जाएँगे। फॉर एग्जांपल चलो ये 500 तक कल जाता है, मतलब अपर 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 आप रोज बाय कर रहे हो एंड 500 पे जाके ऑपरेटर डिसाइड करते चलो इसको डंप कर देते एंड सीधा डाउन सारा का सारा माल बेच देंगे एंड आप लोग 500 पे खरीद लोगे एंड उसके बाद वो स्टॉक नीचे 400, बाद में 300, 200 एंड बाद में आप लोग पूछोगे सर हम लोग JET AIRWAYS में अटक गए, हम लोग क्या करें। तो अभी से ही बताना चाहूँगा सोल्यूशन, भागते हुए स्टॉक को मत पकड़ो। गाड़ी के इधर लिखा होता है ना कि भागने वाली गाड़ी को मत पकड़ो, एक्सीडेंट हो सकता है, गिर सकते हैं, दुर्घटना घट सकती है। सो वही चीज़ आपके Stock Market में भी हो सकती है। ये भागने वाला स्टॉक है, आपको कहाँ से मिलेगा? प्योर अपर सर्किट, कोई गैप नहीं है। सो ऐसे स्टॉक में अगर आप जाओगे तो रिटेल इन्वेस्टर का शिकार हमेशा होता है, ऑपरेटर भी यही चाहते हैं। सो फाइनली वो कभी ना कभी ट्रिगर कर देंगे एंड आप बुरी तरीके से फंस जाओगे। तो ऑलरेडी मैंने इतना बोल चुका हूँ कि इस स्टॉक से आप दूर रहोगे तो ही अच्छा है, वैसे भी आप लोगों को मिलने वाला है नहीं, तो क्यों यहाँ पे कोशिश कर रहे हो।
और दोस्तों आखिरी स्टॉक है यहाँ पे State Bank of India. So State Bank of India ने एक छोटी सी यहाँ पे गुड न्यूज़ दे दी है। आप सभी लोगों को पता है फेस्टिवल का सीजन यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है। सो लोन के ऊपर छोटा सा ब्याज का छूट यहाँ पे वो दे रहे हैं पॉइंट टू फाइव परसेंट का। यस दोस्तों, कितना? पॉइंट टू फाइव परसेंट का यहाँ पे वो ब्याज का छूट दे रहे हैं। हालांकि अगर आप लोग लोन ले रहे हो तो ज़रूर इसके बारे में पूछ लेना, अलग-अलग टाइप की स्कीम हो सकते हैं। त्यौहार के लिए जो लोन ले रहे हैं उनके लिए तो ये न्यूज़ फिलहाल तो सामने यहाँ पे आ रही है। उसी के साथ साथ 75 लाख से ज़्यादा अगर आप लोग लोन लोगे सो पॉइंट टू जीरो परसेंट की छूट यहाँ पे आप लोगों को मिलने वाली है। कितना? 75 लाख से ज़्यादा अगर लोगे तो, तो ये सारा कंफर्मेशन ज़रूर कर लेना अगर आप लोग कोई घर ले रहे हो। मतलब हर एक का अपना अपना डिसीजन होता है। अगर आप लोग कोई भी चीज़ यहाँ पे फाइनेंशियली प्लान कर रहे हो, SBI से लोन लेने की कोशिश कर रहे हो, तो इन बातों की इंक्वायरी आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे करनी चाहिए, जो कि आज ही हम लोगों को ये न्यूज़ देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थे फटाफट यहाँ पे मैंने कवर करने की कोशिश की है। जैसे मैंने कहा कि मेरा जो दूसरा चैनल है उसको भी आप चाहो तो फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। पांच वीडियोस ऑलरेडी यहाँ पे मैंने अपलोड कर दिए। नोटिफिकेशन के इशू के कारण आप तक वो नहीं पहुंचते, तो इसलिए कहना चाहूँगा कि आप लोग यहाँ पे पाँच बजे से मेरे चैनल को विजिट करना जरूर शुरू कर दीजिए। आप लोगों को कभी भी मेरे चैनल के ऊपर वहाँ पे वीडियो अपलोड होते हुए देखने को मिल जाएंगे। सो इंपॉर्टेंट अपडेट बिल्कुल भी मिस करना मत करना, एंड इसीलिए इस चैनल का बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करके रख लेना। So that's it, thank you very much दोस्तों। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे, एफर्ट्स अच्छे लगे तो लाइक करके अप्रिशिएट जरूर कर देना, दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों। We will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।